अब हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लासलेस एड्रेसिंग के बारे में। क्लास फुल में आपको ऑलरेडी कंप्लीट करा चुका हूं, तो प्लीज पहले मेरे वो सारे वीडियोस देख लो, क्योंकि वो बेसिक कंसेप्ट्स हैं। अगर आपके बेसिक कंसेप्ट्स क्लियर नहीं हैं तो आपको एडवांस टॉपिक बिल्कुल भी समझ नहीं आ सकते, and this is one of the advance topic. एक बात मैं आपको और बताता हूं, मैं बोल रहा हूं एडवांस है लेकिन ये बहुत सिंपल है, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी अगर आपके क्लास फुल के कंसेप्ट क्लियर हैं तो। ठीक है, मान के चलना 80% आईपी एड्रेसिंग आपकी अब तक कंप्लीट हो चुकी है। तो अगर आपने मेरे क्लास फुल वाले सारे वीडियोस देख लिए हैं तो मान के चलो 80%, रादर मोर देन 80% कंप्लीट हो चुकी है। अब सिर्फ 20% बचती है, और 20% क्या है, सिर्फ कुछ नहीं है, वो सिंपल वेरिएशंस हैं जो आपने 80% में पढ़ा है उसकी। ठीक है, तो क्लास फुल की एक सिंपल वेरिएशन है क्लासलेस एड्रेसिंग, और उससे ज्यादा कुछ नहीं है। सब बिल्कुल वही कंसेप्ट चलेंगे, सब super netting, sub netting and so on, everything is same. थोड़ी थोड़ी स्मॉल स्मॉल वेरिएशंस हैं, मैं आपको बस बताता जाऊंगा कि ये ये वेरिएशन है, ये ऑलरेडी हम बता चुके हैं, और यहाँ पे ये वेरिएशन है। बस मैं इस टाइप से आपको क्लासलेस एड्रेसिंग पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो बहुत सिंपल टॉपिक है, इसको आराम से देखना, मान के चलना 2 या 3 वीडियोस ही आएंगे इससे, इसके इससे ज्यादा वीडियोस नहीं आएंगे क्योंकि ज्यादा कंसेप्ट इसमें है ही नहीं। ठीक है, चलिए ओके, मैं स्टार्ट करता हूं इसको। और सिंपल है, ज्यादा टफ मत समझना कि it is tough, it is very very simple. अगर आपको क्लास फुल अच्छे से समझ में आ चुकी है तो क्लास लेस तो कुछ है ही नहीं आपके आगे। ठीक है, चलो मैं इसको स्टार्ट करता हूं। तो सबसे पहली चीज हमें समझनी है कि नीड क्या आई है ना, क्लास फुल में क्या प्रॉब्लम थी कि क्लासलेस एड्रेसिंग आई, मतलब क्या दिक्कत आ रही थी। देखो, अगर मैं एक वर्ड में बोलूं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी wastage of IP addresses, wastage of IP addresses. तो जब इंटरनेट डेवलप किया गया था उस टाइम पे क्लास फुल एड्रेसिंग आई थी, और इतनी लोगों की एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि इतना ज्यादा इंटरनेट डेवलप हो जाएगा और इतने ज्यादा ऑर्गेनाइजेशंस इसके अंदर आने की कोशिश करेंगे, इतना किसी को एक्सपेक्ट नहीं था, बट बहुत ज्यादा ग्रो कर गया इंटरनेट। तो जिसके कारण आईपी एड्रेसिंग की मतलब शॉर्टेज हो रही थी, मतलब you can say IP number of IP addresses कम रह रहे थे और ऑर्गेनाइजेशन ज्यादा हो, होती जा रही थी। ठीक है, मतलब आईपी एड्रेसेस इतने थे और ऑर्गेनाइजेशंस इतनी ज्यादा थी, तो बात नहीं बन पा रही थी, मतलब शॉर्टेज हो रही थी आईपी एड्रेसिंग की। तो इसके कारण से क्लास लेस आईपी एड्रेसिंग आई थी। अच्छा, अब वेस्टेज क्यों हो रही थी? फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपको बताऊं, किसी ऑर्गेनाइजेशन को 1024 आईपी एड्रेसेस चाहिए थे, ठीक है, 1024 का मतलब समझते हो 2 पावर 10 आईपी एड्रेसेस चाहिए थे। तो आपके पास क्या वे आउट बचता है भाई? क्लास ए का तो देना बेवकूफी है, क्लास सी का आप दे नहीं सकते, तो आपको मजबूरी में क्लास बी का ब्लॉक उठा करके इसको दे दोगे। अगर आपने क्लास बी का ब्लॉक उठा करके दे दिया तो आपके पास टोटल 2 पावर 16 आईपी एड्रेसेस होते थे एक ब्लॉक के अंदर, क्लास बी के ब्लॉक में 2 पावर 16 आईपी एड्रेसेस होते थे, और आपको चाहिए सिर्फ 2 पावर 10, तो आपने वेस्टेज कितनी होगी अभी? 2 पावर 16 माइनस 2 पावर 10। अच्छा, इसको सॉल्व करना ये सब मैं आपको ऑलरेडी बहुत बार बता चुका हूँ। 64 into two power ten minus two power ten, that is nothing but 63 into two power ten, that is nothing but approximately 63K, 63,000 IP addresses आपने जबरदस्ती वेस्ट कर दिए। तो ये सब चीजें मैं ऑलरेडी आपको बहुत बार बता चुका हूँ, just for the sake of revision मैं यहाँ पे फटाफट से आपको बता रहा हूँ। ठीक है, अच्छा जी, तो ये चीज फिर अच्छी नहीं लग रही, फिर आपके मन में आ सकता था कि सपोज करो किसी ऑर्गेनाइजेशन को two power thirteen IP addresses चाहिए, ठीक है, तो भी वही मजबूरी है जी, आपको टू पावर सिक्सटीन देने पड़ेंगे क्योंकि आप क्लास बी का ब्लॉक उठा करके दे देंगे। तो अगेन वेस्टेज होएगी, कितनी वेस्टेज हो जाएगी, two power sixteen minus two power thirteen, it comes out to be approximately, ये कितना आएगा भाई, eight into two power thirteen minus two power thirteen, it comes out to be seven into two power thirteen. आप इसको सॉल्व करके देख सकते हो, अप्रोक्सीमेटली ये कितना निकल के आएगा, फिफ्टी सिक्स के निकल के आएगा, ठीक है। आप चेक कर लेना क्योंकि यहाँ पे एट आएगा ना, तो seven into fifty six, fifty six into two power ten, तो टू पावर टेन को अप्रोक्सीमेटली वन थाउजेंड मानते हैं, तो फिफ्टी सिक्स के, fifty six thousand IP addresses approximately आपने वेस्ट कर दिए। वैसे इससे ज्यादा हुए हैं बट हम अप्रोक्सीमेटली इतना मान सकते हैं। तो देख रहे हो इतने हजारों में आईपी एड्रेसेस वेस्ट हो रहे थे, तो इतना हम चाह नहीं रहे थे वेस्ट करना। तो फिर कुछ कुछ आपको याद आ रहा होगा, मैंने बताया था सब नेटिंग सुपर नेटिंग का कंसेप्ट भी आए थे, लेकिन सब नेटिंग और सुपर नेटिंग भी ना हमेशा पॉसिबल नहीं हो पाती थी, सब नेटिंग या सुपर नेटिंग, ठीक है। ये हर बार पॉसिबल क्यों नहीं हो पाती थी, क्योंकि इनके लिए कुछ कुछ कंडीशंस थी। जैसे अगर सब नेटिंग की मैं बात करूं तो सपोज करो कि किसी, अगर हमें इक्वल एलोकेशन करनी है जैसे, ठीक है, मैं चाहता हूं कि हर एक ऑर्गेनाइजेशन के पास equal equal number of IP addresses रहें, तो हमें फिर पावर ऑफ टू में ऑर्गेनाइजेशन की जरूरत पड़ती थी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर सपोज करो two power thirteen IP addresses हर एक ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए, तो मैं क्या बोलूंगा, ऐसी मुझे एट ऑर्गेनाइजेशंस लानी पड़ेंगी, तब जा करके मैं क्या कहूंगा eight into two power thirteen, तो टोटल नीड कितनी बनेगी टू पावर सिक्सटीन की, तो जा करके मैं क्लास बी का ब्लॉक दे सकता हूं और वेस्टेज हमारी नहीं होगी इस टाइम पे। तो ऐसी आठ ऑर्गेनाइजेशन मुझे ढूंढ के लानी पड़ेंगी जिनका, जिनको two power thirteen IP addresses ही चाहिए। लेकिन अगर बाय चांस मेरे को आठ नहीं मिली, मेरे को पांच ही मिली, तो फिर वेस्टेज हो जाएगी। तो कितनी वेस्टेज हो जाएगी आप अपने आप से बता सकते हैं। देखो भाई, तो five into two power thirteen, ठीक है, इतनी आपने आईपी एड्रेसेस यूज किए हैं और टोटल क्लास बी के ब्लॉक के अंदर हैं कितने हैं, टोटल टू पावर सिक्सटीन, तो two power sixteen minus five into two power thirteen, it comes out to be three into two power thirteen. Please आप ये सब चेक कर लेना, बेसिक कंसेप्ट को मैं बार बार रिपीट नहीं कर रहा हूँ, आप इसकी चेकिंग कर लेना। Three into two power thirteen IP addresses आ जाएंगे। तो अगेन कितनी वेस्टेज हो जाएगी, यहाँ पे एट निकाल लेना, एट से ट्वेंटी फोर, तो अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी फोर के आईपी एड्रेसेस फिर आप वेस्ट कर लेंगे। देख रहे हो हजारों में आईपी एड्रेसेस वेस्ट हो रहे हैं। मैं बाय चांस बार बार बी का ही एग्जाम्पल ले रहा हूँ, क्लास बी का, क्योंकि मेरे माइंड में क्लास बी का आ रहा है, तो क्लास ए का भी ले सकते थे, क्लास सी का भी ले सकते थे, एंड सो ऑन, जो आपका मन करे आप एग्जांपल ले सकते हैं। बट मेरा कहने का मतलब सिंपली ये है कि यहाँ पे वेस्टेज बहुत ज्यादा हो रही है, ठीक है। ऐसे ही अगर ऑर्गेनाइजेशन की नीड, अगर हम लोग समझ लें कि किसी ऑर्गेनाइजेशन की नीड है two power fourteen IP addresses की, ठीक है, just for the sake of example मैं ले रहा हूँ, तो टू पावर फोर्टीन के लिए मुझे कितनी ऑर्गेनाइजेशन चाहिए होगी, चार। क्यों? क्योंकि two power two into two power fourteen, तब जाकर के मेरे पास टू पावर सिक्सटीन आता है और मैं क्लास बी का ब्लॉक दे सकता हूं और वेस्टेज नहीं होगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे चार नहीं मिली, मुझे सिर्फ तीन ऑर्गेनाइजेशन मिली, तो three into two power fourteen हम यूज कर पाएंगे। तो एक किस्म से वेस्टेज बता पाओगे, two power sixteen minus three into two power fourteen. ये एक्चुअली ये कंसेप्ट बकवास नहीं कर रहा हूं मैं, आपको लग रहा होगा कि जबरदस्ती आप लंबा खींच रहे हैं, लेकिन मैं कोई लंबा नहीं खींच रहा हूं, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ज्यादा आ जाते हैं gate में, तो प्लीज इन सब चीजों को अच्छे से माइंड में रखना। तो two power sixteen minus three into two power fourteen, that comes out to be two power fourteen. तो two power fourteen IP addresses आप वेस्ट कर लेंगे, it comes out to be approximately sixteen के आईपी एड्रेसेस, सोलह हजार आईपी एड्रेसेस। फिर वही बात है, हजारों में आईपी एड्रेसेस वेस्ट हो रहे थे। तो देख, देख पा रहे हो, तो सबनेटिंग हमेशा पॉसिबल नहीं है ना। मेन चीज मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि it is not always possible, तो जिसके कारण भी वेस्टेज हो रही थी। अच्छा जी, उसके बाद सुपर नेटिंग की बात आएगी, आपको लगेगा कि एक हज़ार चौबीस आईपी एड्रेसेस मांगे हैं, तो आपने तो सुपर नेटिंग वाले वीडियो में समझाया था कि चार ब्लॉक उठा लेना क्लास सी के और उठा करके दे देना, तो आप एक हज़ार चौबीस आईपी एड्रेसेस की रिक्वेस्ट बड़े आराम से फुलफिल कर सकते हैं। बट ऐसे थोड़ी हम चार ब्लॉक उठा के दे देंगे। आपको अगर याद आ रहा हो, कुछ कुछ कंडीशंस थी, याद आ रहा है कंडीशंस क्या थी? पहली कंडीशन थी कि कंटिन्यूअस होने चाहिए ब्लॉक्स, है ना, कंटिन्यूअस होने चाहिए, पावर ऑफ टू में होने चाहिए, मतलब हमें चार ब्लॉक लेने होते हैं, आठ ब्लॉक लेने होते हैं एंड सो ऑन। उसके बाद फिर you can say equal size के होने चाहिए, है ना, और डिविजिबिलिटी वाली कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट थी कि पहला एड्रेस डिविजिबल होना चाहिए, नहीं तो राउटिंग ही पॉसिबल नहीं हो पाती। तो ये सारी कंडीशन फुलफिल करवाना भी कई कई बारी पॉसिबल होता था और कई कई बारी पॉसिबल नहीं भी होता था, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि सबनेटिंग और सुपरनेटिंग भी पॉसिबल नहीं हो पा रही थी। तो फाइनली सोचा गया कि हम क्लास फुल का कंसेप्ट हटा ही देते हैं और क्लासलेस एड्रेसिंग इन्वेंट करी गई, ठीक है। तो क्लास फुल को हटा दिया गया, बोला गया कि अब ए बी सी डी इन सब की बातें करनी बिल्कुल बंद करो और नया ही कंसेप्ट लेके आते हैं, that is classless addressing, ठीक है। तो मेन चीज आपको समझ में आ चुकी है कि इसको, इसकी नीड क्या थी। तो सबसे इंपॉर्टेंट नीड तो वैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि वेस्टेज ऑफ आईपी एड्रेसेस थी। एक और नीड थी, एक और नीड क्या थी कि टिल अर्ली नाइनटीन नाइंटीज, देखो अर्ली नाइनटीन नाइंटीज तक सिंगल यूजर इंटरनेट से कनेक्ट नहीं होते थे, ठीक है, सिंगल यूजर इंटरनेट से कनेक्ट नहीं होते थे, मतलब ऑर्गेनाइजेशन से होती थी, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती थी जिनके पास, जिनको नीड है two power eight IP addresses की या two power sixteen IP addresses की, जितने भी मतलब ज्यादा ज्यादा आईपी एड्रेसेस की नीड है, तो वो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन इंटरनेट से कनेक्ट होती थी। बट जब लेट नाइनटीन नाइंटीज आया, अर्ली नाइनटीन नाइंटीज तक तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन लेट नाइनटीन नाइंटीज में आईएसपी का कंसेप्ट आ चुका था। आईएसपी मतलब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, और सिंगल यूजर इंटरनेट से कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, क्योंकि आईएसपी आ गए तो ऑब्वियसली सिंगल यूजर इंटरनेट से कनेक्ट होंगे ही होंगे। तो उस केस में अगर आप सोचो कि हमने क्लास फुल लगाई तो कितनी बड़ी बेवकूफी होगी। तो अगर एक आईपी एड्रेस किसी को चाहिए, आप आपके घर में आपने इंटरनेट कनेक्शन लगवाया, आपको एक आईपी एड्रेस चाहिए, लेकिन एक आईपी एड्रेस की बजाय मैं आपको मिनिमम क्या है, क्लास सी का ब्लॉक है, तो मैं क्लास सी का ब्लॉक उठा करके आपको दे दूं, मतलब two power eight IP address दे दूं। आपने मांगा है एक, लेकिन मैं आपको दे दूं दो सौ छप्पन आईपी एड्रेसेस, तो कितनी बड़ी बेवकूफी है भाई, ये बहुत ज्यादा वेस्टेज होएगी, है ना। तो इसीलिए भी you can say class लेस का कंसेप्ट आया था, ठीक है। तो दो मेन रीजन आप समझ सकते हैं, एक तो था वेस्टेज ऑफ आईपी एड्रेसेस और दूसरा रीजन था कि लेट 1990s में आईएसपी इवॉल्व हो गए थे और सिंगल यूजर इंटरनेट से कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे थे, तो फिर तो बहुत ज्यादा मजबूरी बन गई थी कि हमें क्लासलेस चाहिए ही चाहिए। तो लेट 90s की बात है, ये मान के चलना लेट 90s में क्लासलेस एड्रेसिंग का कंसेप्ट डेवलप हो गया था, ठीक है। चलो अब मैं इसकी डीप में जाता हूं और आपको समझाता हूं कि क्लासलेस एग्जैक्टली होती क्या है, ठीक है। मैं इस चीज को हटा रहा हूं, प्लीज नोट डाउन कर लेना। देखो भाई, क्लासलेस एड्रेसिंग एग्जैक्टली कहती क्या है। क्लास फुल में वाला तो मुझे ये बताओ, क्लास फुल में एग्जैक्टली क्या होता था। देखो क्लास फुल में हमारे पास ब्लॉक लेंथ फिक्स थी, ठीक है। अगर मैं क्लास फुल की बात करूं, क्लास फुल में ब्लॉक लेंथ फिक्स रहती थी। ब्लॉक लेंथ क्या होती है? ब्लॉक लेंथ होती है number of IP addresses in the block, number of IP addresses in the block, ठीक है। एक ब्लॉक में कितने आईपी एड्रेसेस हैं वो एकदम फिक्स रहते थे, आपको याद आ रहा होगा। तो तो अगर मैं कहता हूं कि ब्लॉक लेंथ है two power eight, that means what, मैं क्लास सी की बात कर रहा हूं। ब्लॉक लेंथ है टू पावर सिक्सटीन, तो मैं क्लास बी की बात कर रहा हूं। ब्लॉक लेंथ है टू पावर ट्वेंटी फोर, तो मैं क्लास ए की बात कर रहा हूं। समझ रहे हो ना, ब्लॉक लेंथ का मतलब समझ में आ रहा है, number of IP addresses in the block. तो कितने आईपी एड्रेसेस हैं, अगर मैं बात करूं कि टू पावर एट आईपी एड्रेसेस हैं एक ब्लॉक के अंदर, तो इनडायरेक्टली मैं क्लास सी के ब्लॉक की बात कर रहा हूं, एंड सो ऑन। I think आपको समझ में आ रहा होगा यहाँ से देख करके, मुझे बार बार नहीं बोलना चाहिए। अच्छा, ब्लॉक लेंथ को कई कई बारी हम लोग ब्लॉक साइज भी कह देते हैं, ठीक है, तो इससे कंफ्यूज मत होना, ब्लॉक लेंथ या block size, these are one and the same thing. तो मेन चीज क्या है, आप इसको ऐसे विजुअलाइज कीजिए, क्लास फुल कुछ नहीं है भाई, एक केक है आपके पास और केक के ना आपने फिक्स साइजेस के टुकड़े किए हुए हैं, ठीक है, फिक्स साइजेस के टुकड़े किए हुए हैं। कुछ आ, कुछ टुकड़े हैं जो बहुत बड़े हैं, मतलब वो क्लास ए का ब्लॉक हो जाएंगे। कुछ टुकड़े हैं जो आपने मीडियम साइज के रखे हैं, वो क्लास बी हो जाएगी। और कुछ टुकड़े हैं जो आपने क्लास यू कैन से बहुत छोटे रखे हैं, दैट इज क्लास सी। तो समझ रहे हो, मतलब इन द सेंस हमारे पास एक केक है, हमने उस केक के फिक्स साइजेस के टुकड़े ऑलरेडी करके रखे हुए हैं, जो भी जो साइज का टुकड़ा मांगेगा हम उसको उठा के दे देंगे। तो अगर किसी ने यू कैन से कि टू पावर फाइव या टू पावर सिक्स आईपी एड्रेसेस मांगे तो मैं उसको दे ही नहीं सकता, मैं एक बड़ा टू पावर एट का ब्लॉक उठा करके उसको दे दूंगा। तो यहाँ पे फिर वही बात है, वेस्टेज वाली बात आती है। तो ज्यादा इंटेलिजेंसी क्या होगी कि आप केक के ऐसे टुकड़े ऑलरेडी करके मत रखो, आप केक एज इट इज रखो, जित, जिसकी जितनी डिमांड होगी, जितना जो साइज मांगेगा आप उतना स्लाइस करके केक का उठा के दे दो। मतलब in the sense classless addressing वाली बात करना चाह रहा हूं, जिसकी जितनी डिमांड होगी आप उतना ब्लॉक, उतना बड़ा ब्लॉक उठा करके उसको दे देंगे। मतलब ऐसे नहीं करेंगे कि पहले से टुकड़े करके रखें, ठीक है। यही सबसे बड़ी अच्छी बात है और हमारी वेस्टेज बहुत कम हो जाएगी। और यही चीज यूज करी गई है क्लासलेस एड्रेसिंग में। आई थिंक समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो आप आई थिंक समझ गए होंगे। क्लासलेस की अगर मैं बात करूं, if I am talking about classless addressing, ये चलो मैं नीचे लिखता हूं, ठीक है, इसको क्लास फुल रहने देते हैं, मैं नीचे लिखता हूं। तो अगर मैं क्लासलेस की बात कर रहा हूं तो क्लासलेस में क्या होगा भाई, block length फिक्स नहीं होगी, block length is not fixed, ठीक है, क्योंकि फिक्स रखेंगे तो वही बात है, वेस्टेज होएगी। तो जिसकी जितनी डिमांड होगी मैं उतने आईपी एड्रेसेस उठा करके दे दूंगा उसको, तो उतना ही साइज या उतना ही स्लाइस मैं केक का कट करूंगा जितनी जिसकी डिमांड है, ठीक है, ओके। अच्छा जी, तो अब इसमें होता क्या था, क्लासलेस में देखो, क्लास फुल में क्या होता था, हमारे पास, अ, आईपी एड्रेस के दो पार्ट्स हो जाते थे, एक होता था नेट आईडी और एक दूसरा होता था होस्ट आईडी, है ना। तो यहाँ पे बस इनके नाम चेंज कर दिए गए, नेट आईडी होस्ट आईडी कहने की बजाय क्लासलेस में हम लोग बोलते हैं prefix and post, uh, suffix, prefix and suffix, ठीक है, क्योंकि वेरिएबल लेंथ है ना, तो ज्यादातर net ID host ID use नहीं की जाती, यहाँ पे प्रीफिक्स एंड सफिक्स यूज किए जाते हैं, जबरदस्ती है, मतलब अगर आप चाहो तो net, net ID host ID भी यूज कर सकते हो, इट हार्डली मैटर्स, कोई जबरदस्ती वाली बात नहीं है, ठीक है, okay. But generally books use करती हैं प्रीफिक्स एंड सफिक्स। तो प्रीफिक्स का मतलब क्या है भाई, वही ये नेट आईडी, सफिक्स का मतलब क्या है, होस्ट आईडी। तो अगर मैं मानता हूं कि प्रीफिक्स की लेंथ एन है तो सफिक्स की लेंथ आप मुझे बताएंगे कितनी आएगी भाई, 32 माइनस एन, सिंपल सी बात है। तो आप सपोज करो अगर मैं मानता हूं कि प्रीफिक्स की लेंथ 10 है, ठीक है, लेट अस सपोज प्रीफिक्स की लेंथ 10 है, तो सफिक्स की लेंथ कितनी होगी भाई, 32 minus 10, it comes out to be 22। तो अगर प्रीफिक्स की लेंथ 10 है तो उसमें total number of IP addresses कितने होंगे, ये आपको समझ में आ रहा होगा, टू पावर ट्वेंटी टू। कुछ नहीं है भाई, आप समझ सकते हैं कि होस्ट आईडी 22 बिट्स की है, अगर होस्ट आईडी 22 बिट्स की होगी तो ऑब्वियसली कितने आईपी एड्रेसेस होंगे, टू पावर ट्वेंटी टू। तो वही चीज मैंने आपको यहाँ पे दिखा दी है। सपोज कर लो मेरे पास प्रीफिक्स की लेंथ 15 है, तो टोटल, uh, यू कैन से कितने आ जाएंगे भाई IP addresses, 32 minus 15 and it comes out to be 17, है ना, 32 माइनस 15 इज 17, तो टोटल टू पावर 17 आईपी एड्रेसेस हो जाएंगे किसी ब्लॉक के अंदर अगर उसमें प्रीफिक्स की लेंथ 15 है तो, ठीक है। आई थिंक समझ में आ रहा होगा। तो कॉमन सेंस से ये बात आप निकाल सकते हैं कि अगर प्रीफिक्स की लेंथ ज्यादा होगी तो उस केस में सफिक्स की लेंथ क्या होगी भाई, ऑब्वियसली छोटी होएगी, है ना। आ, तो हम क्या कह सकेंगे कि number of IP addresses, suffix की लेंथ कम होने का मतलब क्या होगा भाई, number of IP addresses in the block, number of IP addresses in the block या ब्लॉक साइज हमारे पास क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, है ना। ये मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, प्लीज आप अपने हिसाब से नोट डाउन कर लेना। तो प्रीफिक्स की लेंथ अगर ज्यादा है तो सफिक्स की लेंथ कम आएगी, मतलब number of IP addresses in the block कम आएंगे, इसका मतलब, और साथ साथ आप वाइस वर्सा भी लिख लेना, है ना, उल्टा भी चलेगा। उल्टा मतलब अगर प्रीफिक्स की लेंथ छोटी हुई तो सफिक्स की लेंथ ज्यादा आएगी, तो number of IP addresses in the block ज्यादा आ जाएंगे। आई थिंक आप समझ पा रहे होगे मैं यहाँ पे क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है ना। जैसे आपने 15 लिया था तो हमारे पास टू पावर सेवनटीन आईपी एड्रेसेस आए थे, अगर आपने इसे छोटा 10 ले लिया प्रीफिक्स की लेंथ तो आपके पास टू पावर ट्वेंटी टू IP addresses आ रहे हैं। आई थिंक आप समझ पा रहे होगे, बेसिक सी बात है, मेरे को इसको ज्यादा नहीं खींचना चाहिए। अच्छा, अब सपोज करो अगर मैं मानता हूं कि मेरे पास प्रीफिक्स की लेंथ 0 है, मैं ये भी आपको दिखाता हूं, मैं इसको हटा रहा हूं, ठीक है। तो आप सपोज करो अगर मेरे पास प्रीफिक्स की लेंथ 0 है प्रीफिक्स की लेंथ जीरो होने का मतलब समझ पा रहे हो? प्रीफिक्स की लेंथ जीरो होने का मतलब है कि हमारे पास सिर्फ एक ही नेटवर्क है। You can say entire internet को मैंने एक ही नेटवर्क की तरह कंसिडर किया है, यू कैन से एक ही ब्लॉक माना है, समझ रहे हो? प्रीफिक्स का लेंथ जीरो होने का मतलब entire internet is one block only. तो अगर ऐसा सिनेरियो होगा तो इसका मतलब क्या होगा भाई, नंबर ऑफ आईपी एड्रेसेस कितने होंगे इन दिस ब्लॉक? तो या ऐसे पूछूं मैं आपसे, ब्लॉक लेंथ पूछूं या ब्लॉक साइज पूछूं, तो आप ऑब्वियसली क्या कहेंगे भाई, two power thirty two minus zero, it comes out to be two power thirty two. समझ गए? क्लियर हो रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? देखो वही चीज है ना, जैसे प्रीफिक्स की लेंथ ज्यादा है तो सफिक्स की लेंथ छोटी है, तो नंबर ऑफ आईपी एड्रेसेस कम होंगे एंड वाइस वर्सा, ये हमने अभी देखा है। तो मैंने एकदम एक्सट्रीम केस दिखा दिया कि अगर प्रीफिक्स की लेंथ जीरो है, जीरो से छोटी तो हो नहीं सकती, नेगेटिव तो ऑब्वियसली हम जाएंगे नहीं, तो प्रीफिक्स मैंने सबसे छोटा मान लिया, सबसे छोटा प्रीफिक्स क्या होगा, जीरो। तो अगर मैंने प्रीफिक्स जीरो मान लिया, इसका मतलब क्या होगा, प्रीफिक्स की लेंथ अगर जीरो है that means two power zero you can say networks हैं। याद आ रहा है ना, नेट आईडी के लिए हमारे पास बिट्स होती थी और होस्ट आईडी के लिए कुछ बिट्स होती थी। अगर नेट आईडी के लिए हमारे पास, अ, एट बिट्स हैं तो हम उसको क्या कहते थे, टोटल टू पावर एट ऑर्गेनाइजेशन हमारे पास हो सकती थी, जैसे हम क्लास ए में बात करते थे। ऐसे नेट आईडी में अगर हमारे पास सिक्सटीन बिट्स हैं तो टू पावर सिक्सटीन ऑर्गेनाइजेशन हो सकती थी या टू पावर सिक्सटीन नेटवर्क्स हो सकते थे, जिसको हम क्लास बी बोलते थे एंड सो ऑन। याद आ रहा होगा, उसमें कुछ बिट्स स्टार्टिंग में रिजर्व भी रहती थी, तो उससे मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। एक्चुअली क्लास ए में तो two power seven minus two होते थे, है ना, फर्स्ट और लास्ट रिजर्व रहते थे, और क्लास बी में टू पावर फोर्टीन ऑर्गेनाइजेशन होती थी क्योंकि शुरू की दो बिट फिक्स रहती थी एंड सो ऑन। तो वो सब चीजें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, मैं सिर्फ आपको थोड़ा सी वेरिएशन कराने की कोशिश कर रहा हूँ। वेरिएशन में क्या कह रहा हूँ कि अगर हम मानते हैं कि नेट आईडी वाले पार्ट में कोई बिट है ही नहीं, you can say number of bits reserve for net ID zero, zero bit reserve करने का मतलब एक किस्म से मैं क्या कह रहा हूँ, प्रीफिक्स की लेंथ जीरो है। अगर प्रीफिक्स की लेंथ जीरो है तो ऑब्वियसली हमारे पास कितने ऑर्गेनाइजेशंस होंगे, कितने नेटवर्क्स होंगे, सिर्फ एक ही नेटवर्क होगा। तो अगर एक ही नेटवर्क होगा तो उसके अंदर कितने आईपी एड्रेसेस होंगे, तो वही हो जाएगी एक किस्म से हमारा ब्लॉक लेंथ। समझ रहे हो? सारा कुछ तो इंटरलिंक्ड है, कुछ है ही नहीं इन सब चीजों में, बेसिक बेसिक चीजें हैं। तो entire internet is one block only. तो अगर एंटायर इंटरनेट एक ही ब्लॉक हुआ तो ब्लॉक लेंथ कितनी हो जाएगी भाई, two power thirty two minus zero. Two thirty two minus zero क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यही चीज मैंने अभी आपको बताई है, प्रीफिक्स की लेंथ एन है तो सफिक्स की लेंथ थर्टी टू माइनस एन होती है। तो आईपी एड्रेसेस कितने हो जाएंगे, two power thirty two minus zero, that is nothing but two power thirty two. ठीक है, अच्छा जी, अब अगर मैं ऐसे भी एक्सट्रीम केस दूसरा लो, प्रीफिक्स की लेंथ अगर थर्टी टू निकल आई तो उसका मतलब क्या होगा भाई, इसका मतलब होगा टोटल हमारे पास टू पावर थर्टी टू ऑर्गेनाइजेशंस हैं, या you, you can say total two power thirty two networks हैं। तो हम क्या लिखेंगे, हम यहां लिख सकते थे we have two power thirty two networks.
ये सबसे बड़ा हो गया ना प्रीफिक्स, प्रीफिक्स सारा का सारा ही प्रीफिक्स हो गया। तो total we have two power thirty two networks और ब्लॉक लेंथ कितनी हो जाएगी भाई, two power thirty two minus thirty two, that is nothing but two power zero and that is nothing but one. तो इसका मतलब ये एक एक्सट्रीम केस हो जाएगा कि अगर प्रीफिक्स लेंथ थर्टी टू होगी, मतलब सारा का सारा पार्ट ही नेट आईडी हो गया, होस्ट आईडी के लिए कुछ बचा ही नहीं, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा भाई, we have two power thirty two networks and block length will be two power zero, that means one. इसका मतलब हमारे पास टोटल टू पावर थर्टी टू नेटवर्क्स होंगे और हर एक नेटवर्क के अंदर सिर्फ एक एक आईपी एड्रेस होगा। ये एक्सट्रीम केसेस हैं, ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, अभी तक gate में ये क्वेश्चन नहीं आया, तो प्लीज इस बात को ध्यान रखना, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन मान के चलना। तो ऐसे पूछ सकते हैं एग्जाम में कि if entire internet is considered as a one single block, then how many addresses are present in that block, तो that will be two power thirty two. तो अगर हम ऐसे भी कह सकते थे कि if entire internet has two power thirty two networks, then each network will have how many IP addresses? Only one IP address in each network. कैसे मैं कह पा रहा हूँ, total two power thirty two networks हैं, तो टू, तो प्रीफिक्स की लेंथ कितनी हो जाएगी थर्टी टू। अगर प्रीफिक्स की लेंथ थर्टी टू होगी तो सफिक्स की लेंथ कितनी हो जाएगी thirty two minus thirty two, that is nothing but zero. तो इसका मतलब two power zero and that is nothing but one. ठीक, आई थिंक समझ में आ गया होगा आप लोगों को। ये बिल्कुल एक्सट्रीम केसेस मैंने आप सबके साथ डिस्कस कर लिए हैं। ओके, तो बेसिकली क्या है कि प्रीफिक्स की लेंथ हमारे पास है, you can say variable. Main चीज यहाँ पे हमें ये समझ में आ रही है कि प्रीफिक्स की लेंथ वेरिएबल है, वन मान सकते हो, टू मान सकते हो, थ्री मान सकते हो, जितना आपका मन करे आप उतना मान सकते हो। वही बात है केक का साइज वाली बात है कि जितना जिसको केक चाहिए होगा हम उतना देंगे। ठीक है, चलो मैं इस चीज को हटा रहा हूं अब। हाँ, तो बेसिक चीज हमें समझ में आ चुकी है, प्रीफिक्स की लेंथ हम कितनी भी मान सकते हैं, जैसे हम टेन मान सकते थे, फिफ्टीन मान सकते हैं, फाइव मान सकते हैं, फोर मान सकते हैं, जो आपका मन करे आप मान सकते हो। Just for the sake of, uh, you can say, uh, practice, मैं आपको क्वेश्चन दे देता हूं कि हमने मान ली कि प्रीफिक्स की लेंथ है four, prefix length is four, तो हम क्या कह सकते हैं कि you can say number of IP addresses in this block, number of IP address in this block. तो कोई मैंने ब्लॉक लिया है और उस ब्लॉक की क्या खास बात है, मतलब मैंने केक को कट किया है और कट करते टाइम मैंने क्या बोल दिया आपको कि प्रीफिक्स की लेंथ फोर है। तो अगर प्रीफिक्स की लेंथ फोर है और मैं आपसे पूछता हूं number of IP addresses in this block, तो आप बड़े आराम से आंसर करेंगे। प्रीफिक्स की लेंथ फोर है तो सफिक्स की लेंथ कितनी होगी भाई, total thirty two minus four, it comes out to be twenty eight. तो मैं क्या कहूंगा टू पावर ट्वेंटी एट। ठीक है, तो total two power twenty eight IP addresses होंगे इस ब्लॉक के अंदर। अच्छा, तो अगर मैं आपको इस टाइप से भी बताता हूं ताकि आपको थोड़ी सी चीजें रिलेट हो जाएं। देखो, अगर मैं मानता हूं कि मेरी प्रीफिक्स की लेंथ एट बिट्स की है, प्रीफिक्स है आठ बिट का, ठीक है, या मैं मानूं प्रीफिक्स है सिक्सटीन बिट्स का, या मैं मानूं प्रीफिक्स है 24 बिट्स का। तो आप मुझे समझाएंगे जरा, प्रीफिक्स अगर 8 बिट का है तो इस जो भी ब्लॉक है, अगर मैंने कोई ब्लॉक लिया है और उसमें प्रीफिक्स का लेंथ 8 बिट का है तो उस ब्लॉक के अंदर टोटल आईपी एड्रेसेस कितने होंगे? 32 minus 8, it comes out to be 24। और अगर मैंने कोई प्रीफिक्स, कोई ब्लॉक लिया और उसमें प्रीफिक्स मैंने ले लिया 16 बिट्स का, उसमें टोटल आईपी एड्रेसेस कितने होंगे? 2 power 32 minus 16, that is nothing but 2 power 16। अच्छा, 2 power 32 minus 16 is 2 power 16, ठीक है। तो और अगर मैंने मान लिया कि कोई ब्लॉक लिया मैंने और उसमें प्रीफिक्स की लेंथ है 24 बिट्स की, तो इसमें कितने हो जाएंगे भाई IP addresses? 2 power 32 minus 24, it comes out to be 2 power 8। कुछ जाना पहचाना लग रहा है? ये प्रीफिक्स की लेंथ अगर 8 बिट फिक्स है तो आप समझ लो वही मैं बात कर रहा हूँ, क्लास ए की बात कर रहा हूँ, ये क्लास बी की बात कर रहा हूँ और ये क्लास सी की बात कर रहा हूँ। तो अभी तक क्लास फुल में यही चलता था, प्रीफिक्स की लेंथ एकदम फिक्स रहती थी या नेट आईडी की बिट्स फिक्स रहती थी, या तो 8 या 16 या 24। लेकिन अब क्योंकि क्लास लेस है तो मैं अपनी मर्जी से कुछ भी बोल सकता हूँ। मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि मेरे को प्रीफिक्स की लेंथ मैंने ले ली से 22 बिट्स की, कोई दिक्कत नहीं, आप ले लो। तो इसमें आईपी एड्रेसेस कितने आ जाएंगे भाई? 2 power 32 minus 22, that is nothing but 2 power 10। आप देख पा रहे हो कितना आसान हो गया। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन को 2 पावर 10 आईपी एड्रेसेस चाहिए, कोई दिक्कत ही नहीं है। मैं ब्लॉक पिक करूंगा, मतलब मैं मेरे पास जो केक है मैं उसको कटिंग करूंगा और कटिंग करते टाइम क्या बोलूंगा कि मैंने 22 बिट स्टार्टिंग की 22 बिट प्रीफिक्स के लिए रख ली, मेरा काम वहीं खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो मैं सिंपली क्या बोल दूंगा, 2 पावर 10 आईपी एड्रेसेस चाहिए तो 22 बिट का प्रीफिक्स ले लो, आपका काम खत्म। समझ पा रहे हो? ऐसे ही अब जो आपका मन करे आप वो मान सकते हैं। प्रीफिक्स की लेंथ मैं मान लेता हूं से 20 बिट्स की, तो अगर मैंने प्रीफिक्स की लेंथ 20 बिट्स की मान ली तो 2 power 32 minus 20, it comes out to be 2 power 12। तो देख पा रहे हो 2 पावर 12 आईपी एड्रेसेस देने, तो कुछ करना ही नहीं है आपको, प्रीफिक्स की लेंथ 20 बिट्स ले लो, आपका काम खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो अब एक चीज आपके मन में आनी चाहिए, आपके मन में अब कंफ्यूजन आनी चाहिए। एक मैसेज को हटाता हूं और फिर बताता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आएगा, प्लीज इस बात को ध्यान से समझना और बहुत आराम से समझना, क्योंकि फिर ये आपको कंफ्यूजन में हमेशा डालता रहेगा। हाँ जी, पॉइंट क्या है? अब जैसे सपोज करो कोई भी आईपी एड्रेस, क्लास फुल की मैं बात करता हूं, जैसे ये आया 10 20 30 40, देखते ही आपको समझ में आएगा कि हाँ जी 10 है ना स्टार्टिंग में, तो ये क्लास ए का है, क्लास ए का है, तो यहीं से आपको समझ में आ जाता था कि नेट आईडी के लिए 8 बिट फिक्स रहेंगी, या you can say prefix की लेंथ हमारे पास 8 बिट्स की है और वो शुरू की 8 बिट्स होंगी। देखते ही आपको समझ में आ जाता था जब मैं क्लास फुल की बातें करता था, क्योंकि आप रेंज देख लेते थे। ऐसे ही सपोज करो 140.14.45.60, ऐसे कोई आईपी एड्रेस का पैकेट आया राउटर के पास, तो देखते ही वो बता देगा हाँ जी नेट आईडी के लिए कितनी बिट फिक्स है भाई, नेट आईडी के लिए वो बोल देगा 16 बिट फिक्स है, क्योंकि ये क्लास बी का एड्रेस है। और अगर क्लास लेस की मैं बात करूं तो आप प्रीफिक्स की लेंथ एक झटके में बोलेंगे कि 16 बिट्स हैं।
समझ में आ गया? अच्छा जी, लेकिन अगर मेरे पास क्लास लेस एड्रेसिंग चल रही है, क्लास फुल में तो मेरे को समझ में आ जाता था देखते ही, अब क्लास लेस की अगर मैं बात कर रहा हूं, मेरे पास राउटर के पास या you can say मेरे पास, या जो मर्जी बोलो, ये तो मैं रफ वर्डिंग यूज करता रहता हूँ, चलो राउटर बोलता हूं मैं, राउटर के पास कोई ये पैकेट आया, कोई पैकेट आया, उसके पास उसके अंदर ये डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस था, तो कैसे पता लगेगा उसको प्रीफिक्स की लेंथ कैसे समझ में आएगी, समझ रहे हो? मतलब उसको कैसे कैसे उसको समझ में आएगा कि इसमें कितने बिट प्रीफिक्स की हैं और कितने बिट सफिक्स की हैं एंड सो ऑन, वो उसको क्लियर नहीं हो पाएगा। तो अगर उसको एग्जैक्टली क्लियर करना है तो आईपी एड्रेस के साथ हमें स्लैश करके लिखना पड़ेगा कि इसमें कितनी बिट नेट आईडी के लिए फिक्स है। तो मैं यहाँ पे सपोज करो बोल देता हूं 24, स्लैश करके 24 मैंने दे दी, तो यहाँ पे जो 24 है तो इसका मतलब क्या है भाई, शुरू की 24 बिट्स हैं प्रीफिक्स के लिए। समझ में आ रहा है? प्रॉब्लम समझ में आ रही? प्रॉब्लम क्या थी, क्लास फुल में तो हमें दिक्कत होती ही नहीं थी, एक मिनट में हमें पता लग जाता था, लेकिन क्लास लेस की जब मैं बात कर रहा हूं तो वहां पे हम लोग खुद फंस रहे हैं और हमें समझ नहीं आ रहा कि कितने बिट का प्रीफिक्स है और कितने बिट का सफिक्स है, हमें ये सब क्लियर नहीं होता है। तो उस चक्कर में क्या सोचा गया कि आईपी एड्रेस के साथ स्लैश करके लिखा जाएगा कितने बिट्स हैं प्रीफिक्स के लिए। तो स्लैश करके मैंने 24 लिख दिया, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि 24 बिट्स हैं प्रीफिक्स के लिए। तो एक किस्म से प्रीफिक्स की लेंथ आईपी एड्रेस के साथ हमें देनी पड़ेगी, अगर हम नहीं देंगे तो फिर हमें खुद भी पता नहीं लगेगा कि क्या ब्लॉक की लेंथ है एंड सो ऑन। अच्छा, ये मत सोचना कि ये, ये जो स्लैश करके 24 है तो अब आईपी एड्रेस जैसे source IP address destination IP address हम लोग लिखा करते थे, तो डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस ऐसे पूरा आएगा, ऐसे नहीं आता। ये जो 24 बिट्स प्रीफिक्स की है ये एक्चुअली में एक किस्म से आप समझ सकते हैं कि राउटिंग टेबल के अंदर लिखी हुई होती हैं, आईपी एड्रेस के साथ लिखी हुई नहीं आएंगी, क्योंकि फिर वही बात है, कोई भी चीज फ्री में नहीं आती है। 24 है अगर तो 24 का बाइनरी हमें लिखना पड़ेगा, तो इट कम्स अप्रोक्सीमेटली 5 बिट ले लेगा, है ना। तो 5 बिट हमें एक्स्ट्रा आईपी हेडर के अंदर रिजर्व करनी पड़ जाएंगी। सॉरी मैं डिटेल में जा रहा हूँ, बट आपको थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर करना चाह रहा हूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। ये सब चीजें मैंने आगे वैसे बोलनी है, समझ रहे हो। तो जबरदस्ती की 5 बिट और आ जाएंगी ना हेडर के अंदर, तो हम क्यों जबरदस्ती ओवरहेड्स क्रिएट कर रहे हैं, तो ओवरहेड्स ऐसे क्रिएट किए नहीं जाते। तो यही सोचा गया कि राउटिंग टेबल के अंदर ये हम रखेंगे, कैसे रखेंगे वो सब चीजें मैं बाद में समझाऊंगा। अभी के लिए आपको सिर्फ इतना समझ में आना चाहिए, source IP address destination IP address ऐसे ही होंगे, ठीक है। बट हमें समझने के लिए हम यहाँ पे स्लैश लगा के 24 लगा देंगे, ताकि हम लोग इसको अच्छे से समझ सकें और हमें क्लियर हो जाए कि ये एक किस्म से प्रीफिक्स कितने लेंथ का है, सफिक्स कितने लेंथ का है एंड सो ऑन, ठीक है। तो याद रखना है आपको, अगर स्लैश लगा करके कुछ भी लिखा हुआ होगा तो वो आपकी वो क्या होता है, प्रीफिक्स की लेंथ होती है। और जो मैं स्लैश नोटेशन आपको दिखा रहा हूं इसको कहा जाता है C I D R notation. C I D R क्या है भाई, classless inter domain routing.
Classless inter domain routing notation, ठीक है, CIDR नोटेशन, ये आपको माइंड में रखना है, ठीक है। तो मैं आपको ज्यादा कंफ्यूज नहीं करना चाह रहा, मैं आपको सिंपली इतना बताता हूं। कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आएंगे, कोई भी आईपी एड्रेस दिया होगा, स्लैश लगा करके कुछ लिखा हुआ होगा, तो जब भी याद रखना स्लैश लगा करके आपको कुछ नंबर दिया हुआ है तो मान के चलना वो CIDR नोटेशन है। CIDR क्या है? Classless inter domain routing, classless है ये। तो आप समझ जाना कि स्लैश लगा के 24 है तो अब आपके मन में ये नहीं आना चाहिए कि 10 है तो 10 है तो क्लास ए है एंड सो ऑन, ये सब बातें आपको करनी ही नहीं है, ये सब भूल जाओ, अपने दिमाग से सब निकाल दो। स्लैश लगा हुआ है, चुपचाप से समझ जाना क्लासलेस एड्रेसिंग है। तो क्लास फुल क्लासलेस में कंफ्यूजन आप बिल्कुल दूर कर दो। स्लैश लगा हुआ है मींस क्लासलेस, ठीक, मत बोलना 10 है तो क्लास ए है एंड सो ऑन, ये सब कुछ नहीं बोलना आपको, ठीक है। आई थिंक समझ में आ गया होगा मैं यहाँ पे क्या कहना चाह रहा हूँ। और ये जो स्लैश लगी हुई बात है आपके मन में आ सकता है कि क्योंकि मैंने राउटर वाली बात बोल दी ना, ऐसे मुझे बोलनी नहीं चाहिए थी, बट फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, दोबारा से बोल रहा हूँ, source IP address, destination IP address, ये दोनों चीजें ही आईपी हेडर में होती हैं। ये आपको मैं ऑलरेडी पहले ही बता चुका हूँ, है ना, क्योंकि जो भी पैकेट होगा हर एक पैकेट के साथ एक आईपी हेडर अटैच होगा, तो आईपी हेडर के अंदर source IP address, destination IP address और भी बहुत कुछ होता है, वो सब चीजें मैं आपको आराम से आईपी हेडर में समझाऊंगा। बट ये दोनों चीजें तो होती होती हैं, और इनमें मत सोचना कि ये स्लैश ट्वेंटी फोर करके हम लोग लिखते हैं, नहीं, यहाँ पे as it is normal destination IP address यही होगा भाई, 10 20 30 40। तो राउटर कैसे पता लगाता होगा, राउटिंग टेबल के अंदर होगा 24 एंड सो ऑन, ठीक है। वो सब कैसे होगा आराम से मैं आपको बाद में सिखा दूंगा। राउटिंग प्रोसेस पे भी बहुत क्वेश्चंस आते हैं gate में, आपने देखे होंगे, राउटिंग टेबल गिवन होगी और आपसे पूछेंगे कि कोई आईपी एड्रेस आया है और किस पोर्ट से पैकेट फॉरवर्ड होगा एंड सो ऑन। वो सब क्वेश्चंस टाइम आने पे मैं आपको सॉल्व कराऊंगा, अभी ज्यादा कंफ्यूजन में क्रिएट नहीं करना चाहता आपके माइंड में, ठीक है। चलो दैट्स इट, आई थिंक आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा मैं यहाँ पे क्या कहना चाह रहा हूँ। तो जो क्वेश्चंस आपको गिवन होंगे ये सिर्फ हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए है कि हम अंडरस्टैंड कर सकें। स्लैश ट्वेंटी फोर का मतलब होगा कि 24 बिट्स प्रीफिक्स के लिए है, क्योंकि हमारी अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी है, नहीं तो हम क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। मैं यहाँ पे आपसे सीधा पूछ लूं कि ब्लॉक लेंथ बता दो भाई, number of IP address in this block. मैं आपको आपसे सीधा क्वेश्चन पूछता हूं कि IP address in a block is this, और आप मुझे बताओ number of IP addresses in the block, ठीक है। एक ब्लॉक के अंदर का आईपी एड्रेस आपको गिवन है और आपसे मैं पूछता हूं कि number of IP addresses in this block बताओ। सपोज करो ये चीज नहीं दी हुई, अगर CIDR नहीं गिवन तो आपकी मजबूरी है, आप तो बोलेंगे सीधा सीधा क्लास ए है तो total two power twenty four IP addresses होंगे इस ब्लॉक के अंदर। बट अगर ये चीज गिवन है तो फिर आपको मानना है कि 24 बिट्स का प्रीफिक्स है। तो अगर 24 बिट्स का प्रीफिक्स है तो सफिक्स कितना होगा भाई, सफिक्स होगा two power thirty two minus twenty four, that is two power eight. तो आप बोल के आएंगे number of IP addresses in this block is 256। आया समझ में मैंने कैसे सॉल्व किया है? तो ये सब चीजें आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए। ये अभी मैं थोड़ा सा रफली बोल रहा हूँ, स्ट्रक्चर्ड वे में मैं क्वेश्चंस आपको आराम से सॉल्व कराऊंगा, बट मैं अभी सिर्फ आपको बेसिक आइडिया देना चाहता हूँ और आपको नीड समझाना चाहता हूँ कि CIDR की नीड क्यों आई।
CIDR अगर मैं नहीं लिखूंगा, स्लैश करके नहीं लिखूंगा, तो मुझे खुद ही पता नहीं लगेगा कि इसमें कितने आईपी एड्रेसेस हैं, नेट मास्क क्या है वो भी नहीं पता लगेगा। अब देखो मैं आपसे पूछूं नेट मास्क बताओ तो आप एक झटके में बताओगे। 24 बिट्स है ना प्रीफिक्स की, तो जितनी भी बिट्स होती थी प्रीफिक्स मतलब क्या है, किस्म से नेट आईडी है, तो जितनी भी नेट आईडी के लिए बिट्स होती थी हम उन सबको वन भर लिया करते थे, तो हमारे पास नेट मास्क रेडी हो जाता था। ये सब चीजें मैं आपको पहले ऑलरेडी क्लास वन में बता चुका हूँ। जैसे क्लास ए में आठ बिट की नेट आईडी होती थी तो हम क्या कहते थे भाई शुरू के आठ वन भर दो, तो दो सौ पचपन dot zero dot zero dot zero ये नेट मास्क होता था क्लास ए के लिए। क्लास बी के लिए हम क्या कहते थे, नेट आईडी के लिए 16 बिट फिक्स है स्टार्टिंग की, तो 16 बिट्स का मतलब 16 वन हम भर लेते थे, तो 16 वन का मतलब क्या होता था दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, जीरो जीरो एंड सो ऑन। तो यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूँ भाई 24 बिट है प्रीफिक्स के लिए, तो 24 वन हमें भरने होंगे। 24 वन का मतलब आप समझ पा रहे होंगे नेट मास्क क्या हो जाएगा भाई दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, दो सौ पचपन डॉट जीरो, समझ गए ना, ये हो जाएगा हमारे पास नेट मास्क। ठीक, आई थिंक क्लियर हो रहा होगा। अब वही बात है, मैं आपसे सारे क्वेश्चन पूछ सकता हूँ, स्टार्टिंग एड्रेस बताओ, लास्ट एड्रेस बताओ, एंड ऑन। स्टार्टिंग एड्रेस अब आप एक झटके में बताओगे। देखो भाई ये, ये नेट मास्क है, ये आईपी एड्रेस है, एंड करो इन दोनों का, स्टार्टिंग एड्रेस आ जाएगी, you can say net ID आ जाएगी। तो नेट आईडी आपके पास सीधी रेडी है, क्या है भाई दस बीस तीस जीरो, समझ गए ना, इसका इस तरह एंड कर लो, मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, बेसिस में नहीं जाऊंगा, आप समझ पा रहे होगे दस बीस तीस जीरो आ जाएगा। ठीक है, लास्ट एड्रेस ये लास्ट एड्रेस आप एक झटके में बता दोगे, तो नेट मास्क का नॉट करोगे और इसके साथ एंड करोगे तो आप समझ पा रहे होगे क्या निकल के आएगा भाई दस बीस तीस डॉट दो सौ पचपन। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी कहानी है, ज्यादा टफ वाली बात नहीं है। अब थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ, स्ट्रक्चर्ड वे में कुछ क्वेश्चंस लिख लेता हूँ और फिर उनको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। बट बेसिक आइडिया आपको लग चुका है यहाँ पे कि आ, हमें स्लैश लगा करके प्रीफिक्स की लेंथ बतानी पड़ेगी क्योंकि वो वेरिएबल है, हम अपने आप से नहीं बता सकते ना, क्वेश्चन सॉल्व करना है तो मुझे ये सब गिवन होना चाहिए। ठीक है, चलो कुछ क्वेश्चंस लिखता हूँ, मैं उनको एक्सप्लेन करता हूँ। क्वेश्चन देखो, IP address in a block is this, net mask आपसे पूछ रहे हैं, first address, last address, number of IP addresses और नंबर ऑफ होस्ट। ये क्वेश्चन वैसे मैंने आपको अभी जस्ट थोड़ी देर पहले कराया है, बस मैंने थोड़ा सा स्ट्रक्चर्ड वे में लिख दिया है। तो फटाफट से मुझे बताओ नेट मास्क क्या होगा। देखो भाई 24 बिट प्रीफिक्स के लिए है, 24 बिट प्रीफिक्स मतलब एक किस्म से नेट आईडी, तो नेट आईडी के लिए 24 बिट फिक्स है स्टार्टिंग की, तो इसका मतलब आपको याद आ रहा होगा नेट मास्क में क्या होता था, जित-, जितनी भी बिट्स नेट आईडी के लिए होती थी वो सारी वन फिक्स करते थे हम लोग, तो एक किस्म से हमें 24 वंस लिखने हैं, तो 24 वंस का मतलब समझ पा रहे हो 255, आठ वन हो गए, फिर 255, फिर आठ वन और हो गए, फिर 255, फिर आठ वन और हो गए और डॉट जीरो हम कर लेंगे, तो eight plus eight plus eight that is 24। तो आई थिंक समझ में आ गया होगा net mask is this. First address, first address आप बड़े आराम से निकाल सकते हैं, दोनों का एंड करो, एंड करोगे तो क्या निकल के आएगा 10 20 30 0। बेसिस में बार बार नहीं जाऊंगा, आप प्लीज अपने से चेक कर सकते हैं, इन दोनों का एंड कर लो, आपके पास ही आ जाएगा। लास्ट एड्रेस कैसे निकालोगे भाई, नेट मास्क का नॉट करेंगे और उसके साथ एंड कर देंगे, सॉरी और कर देंगे, नेट मास्क का नॉट करके इसके साथ आप और करेंगे तो फाइनली क्या निकल के आएगा 10 20 30 डॉट टू फाइव फाइव। ठीक है, अच्छा जी, नंबर ऑफ आईपी एड्रेसेस कितने हैं भाई इस ब्लॉक के अंदर, Number of IP addresses will be 24 bits है ना, तो 2 power 32 minus 24, it comes out to be 2 power 8 IP addresses होंगे इस ब्लॉक के अंदर। समझ में आ रहा है ना? कोई भी ब्लॉक के अंदर का आईपी एड्रेस आपको गिवन है और आपसे पूछ रहे हैं कि जिस भी ब्लॉक को ये आईपी एड्रेस बिलोंग कर रहा है उसमें टोटल आईपी एड्रेसेस कितने होंगे, तो कैसे पता लगेगा भाई? यहाँ से पता लगेगा। 24 बिट्स है ना, 24 बिट्स नेट आईडी के लिए फिक्स है, तो होस्ट आईडी के लिए कितनी बिट्स होंगे या सफिक्स के लिए कितनी बिट्स होंगे? 32 माइनस 24 that is 8। तो 8 बिट्स की होस्ट आईडी है तो पक्की बात है 2 पावर 8 आईपी एड्रेसेस हो जाएंगे, तो वही हमने लिख दिया है। अच्छा जी, नंबर ऑफ होस्ट कितने होंगे ये आपको पता ही होगा, टोटल, टोटल आईपी एड्रेसेस में से 2 सेपरेट कर देते थे, तो 2 power 8 minus 2 that is 254, ठीक है। और 2 पावर 8 कितना आ जाता है 256। तो आईपी एड्रेसेस पूछते तो कितने बोलते 256, और नंबर ऑफ होस्ट पूछते तो 254 माइनस 2 हम लोग करते थे। पहला आईपी एड्रेस किसके लिए होता था? पहला आईपी एड्रेस होता था नेट आईडी और लास्ट आईपी एड्रेस होता था डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट एड्रेस। वो सब चीजें हम ऑलरेडी देख चुके हैं, तो वही चीज है ना, देख रहे हो। इस टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको क्लास फुल में भी कराए थे और बहुत टाइम लगाया था कराने में। अब मैंने आपको मैक्सिमम 2 या 3 मिनट में क्वेश्चन सॉल्व करा दिया, ठीक है। बहुत सिंपल से केसेस हैं, कोई दिक्कत है ही नहीं। अच्छा सपोज करो यहाँ पे हमारे पास 24 की बजाय होता से 23, तो आप क्या करते हैं? ठीक है, let us suppose we have 23, तो 23 का मतलब आप नेट मास्क मुझे बताएंगे पहले तो 23 वन हमें लगातार चाहिए। 23 वन का मतलब क्या होगा, ये 8 8 16 और यहाँ पे फिर 8 हो जाते तो 24 हो जाते, लेकिन हमें 23 चाहिए, तो लास्ट वाला एक वन वो एक्चुअली में 0 है, तो आप समझ पा रहे होगे इमेजिनेशन से ये 254 आएगा, समझ रहे हो। देखो 1 2 3 4 5 6 7, ये 8, आठों वन होते तो 255 होता, लास्ट वाला हमारे पास 0 है, लास्ट वाला 0 तो ये नंबर क्या है भाई, आप समझ पा रहे होगे इस बिट की वैल्यू कितनी होती है 1, तो 255 माइनस 1 that is 254, तो वही मैंने लिख दिया है। फर्स्ट एड्रेस कैसे निकालोगे, बहुत आराम से निकालोगे आप। 254, ये देखो 255 के साथ 10 एंड करोगे तो सीधा 10 आ जाएगा, 255 और 20 का एंड करोगे तो 20 एच आ जाएगा, 254 और 30 का एंड करोगे तो आप गेस कर पा रहे होगे 30 एच नीचे आएगा। क्यों 30 एच आएगा, क्योंकि 30 में भी लास्ट वाली बिट 0 होगी, ठीक है, और बाकी यहाँ पे जो कुछ होगा वो एच उतर के आना ही आना है नीचे। ये सब बेसिक्स में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, प्लीज आप इमेजिनेशन से अपने आप देख सकते हैं। नहीं समझ में आया तो 30 का बाइनरी लिखो भाई, मेरे पास और कोई वे आउट तो है नहीं। 30 का बाइनरी क्या आएगा भाई, 4 1 और 1 0 है ना, क्योंकि 4 1 का मतलब कितना होता है 15, 15 के पीछे 0 30, और यहाँ पे ये सारा 0 है। तो एस जब आप नीचे इनका एंड करोगे, बिटवाइज एंड करोगे तो 1 2 3 4 और ये 0, एच नीचे उतर के आएगा कि नहीं, शुरू में ये 3 0 उतर ही आएंगी, तो 30 एच आ गया। हाँ, अगर बाय चांस यहाँ पे 31 होता तो फिर हम 30 उतार के आते। वो सब चीजें आप गेस कर पा रहे होगे अपने आप, मैं ज्यादा नहीं घुसता इन सब चीजों में, ये तो सिंपल मैथमेटिक्स है। अच्छा जी, लास्ट एड्रेस कैसे निकालोगे भाई? लास्ट एड्रेस निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, लास्ट में, अब यहाँ पे अच्छी बात आएगी, देखो नेट मास्क का मैं नॉट करूंगा और इसके साथ और करूंगा। नेट मास्क का जब मैं नॉट करूंगा तो आप गेस कर पा रहे होगे, देखो 255 वाला 0, 255 वाला 0 और 254 वाला 1 हो जाएगा, और लास्ट में जो 0 था वो क्या हो जाएगा भाई 255। और ये था हमारे पास 10 20 30 40। जब आप और करेंगे तो आपको अपने आप से समझ में आ रहा होगा, अगर आपकी इमेजिनेशन स्ट्रांग है तो आप डायरेक्ट भी आंसर कर सकते थे, मेरे दिमाग में डायरेक्ट आंसर आ चुका है, बट स्टिल मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। 10, यहाँ पे ये 20, और यहाँ पे बताओगे थर्टी और वन का और करोगे तो थर्टी वन उतर के आएगा, आप इमेजिनेशन से चेक कर सकते हैं, क्योंकि थर्टी में ये देखो ये है ना, और वन क्या होता है भाई, ये है, तो सीधी सी बात है ये सब ऐसे उतर आएंगे। और पांच वन का मतलब क्या होता है, इकतीस, तो मैंने सीधा इकतीस लिख दिया, ठीक है। वही बात है, जितना इमेजिनेशन करोगे उतनी जल्दी आपको चीजें समझ में आएंगी। मेरे को सीधा समझ में आ रहा था, मैं डायरेक्ट भी लिख सकता था, बट वही बात है, आ, मैं थोड़ा सा you can say explain करने के लिए ये सब बोल रहा था। हाँ जी, तो फाइनली हम यहाँ क्या कहेंगे, लास्ट एड्रेस कितना निकलेगा, टेन ट्वेंटी थर्टी वन और टू फाइव फाइव। अच्छा जी, नंबर ऑफ आईपी एड्रेसेस आप गेस कर पाए हो, कर पा रहे होगे ट्वेंटी थ्री है, तो थर्टी टू माइनस ट्वेंटी थ्री हम करेंगे, that comes out to be two power nine, और टू पावर नाइन कितना हो जाएगा किस्म से पांच सौ बारह आईपी एड्रेसेस। और नंबर ऑफ होस्ट कितने होंगे भाई, two power nine minus two, it comes out to be पांच सौ दस आईपी एड्रेसेस, ठीक है, फाइव वन जीरो आईपी एड्रेसेस। तो आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको, सिंपल सा क्वेश्चन था। तो मेरे ख्याल से अब मुझे और ज्यादा नहीं खींचना चाहिए, कोई भी आईपी एड्रेस दे देंगे ब्लॉक के, ब्लॉक का, और आपके साथ स्लैश करके जरूर लिख के देंगे। तो मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, अगर ये स्लैश करके ना दिया हुआ होता तो फिर तो आपके पास कोई वे आउट ही नहीं है, आपको कैसे पता लगेगा कितनी बिट्स है नेट आईडी के लिए, वो फिर हमें यहाँ से देखना पड़ेगा। तो हम बोलेंगे क्लास ए है क्योंकि टेन है, तो क्लास ए के हिसाब से आप सारा सॉल्व कर देते हैं। वो सब चीजें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, मैं बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, वीडियो अननेसेसरी लंबा हो जाएगा, तो मैं नहीं चाहता इस वीडियो को इतना ज्यादा लंबा खींचना, ठीक है, क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ एट्टी परसेंट काम आपका खत्म है। अब आपको देख पा रहे होगे कुछ काम है ही नहीं, ये सब चीजें तो बहुत सिंपल है। चलो ठीक है, मैं इस को हटा रहा हूँ और क्वेश्चंस मैं आपको प्रैक्टिस नहीं करवा रहा हूँ, और कुछ होगा तो फिर अगर जैसे फीडबैक स्टूडेंट्स देंगे मुझे, उसके हिसाब से मैं कोई प्रैक्टिस क्वेश्चन का एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। मैं इस वीडियो को जो थ्योरेटिकल वीडियो उसको मैं लंबा नहीं करना चाह रहा, ठीक है। चलो मैं हटा रहा हूँ इसको। ओके, तो this is all about basic questions. अब एक दो बात मैं आपके साथ और कर लेता हूँ, उसके बाद मैं वीडियो को खत्म करूंगा, ठीक है। देखो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम या जो you can say major problem आती है ना क्लास लेस एड्रेसिंग में, वो आती है ब्लॉक एलोकेशन की, ठीक है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम या you can say major problem class less addressing में क्या है भाई, ब्लॉक एलोकेशन के, ठीक है। तो ब्लॉक कैसे एलोकेट करें, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो एक बात ये समझो, पहली बात तो हमें ये क्लियर होनी चाहिए कि ब्लॉक एलोकेशन करेगा कौन, क्योंकि देखो ये प्रॉब्लम क्यों है, क्योंकि क्लास लेस में तो दिक्कत है ही, सॉरी क्लास फुल में तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। क्यों? क्योंकि पहले ऑलरेडी जैसे केक का मैंने एग्जांपल लिया था, ऑलरेडी आपके पास ब्लॉक्स कटे हुए हैं, कोई कोई ज्यादा बहुत ज्यादा आईपी एड्रेसेस मांग रहा है तो क्लास ए को उठा करके दे दो, कोई थोड़े से मीडियम साइज के मांग रहा है तो दो पावर सोलह वाला क्लास बी का उठा के दे दो, बहुत कम मांग रहा है तो सी का उठा के दे दो। ऑलरेडी सब कुछ पहले से रेडी था हमारे पास, बस हमने उठा उठा के उनको देना होता था ऑर्गेनाइजेशंस को, है ना। बट यहाँ पे क्या है कि अब हमें कट भी करना है और उसके बाद देना भी है, समझ में आ रहा है, केक को कटिंग भी करनी है और उसके बाद वो ब्लॉक उठा करके देना भी है। तो ये सब काम कौन करेगा, मतलब कौन कटिंग करेगा और कौन देगा एंड सो ऑन, या you can say कौन ब्लॉक एलोकेट करेगा। तो मैं आपको बताता हूं, ये काम है आई ए एन ए का। आई ए एन ए क्या है भाई, internet assigned numbers अथॉरिटी, ठीक है, इंटरनेट असाइंड नंबर अथॉरिटी। तो ये ब्लॉक एलोकेशन का काम इस ऑर्गेनाइजेशन का है। और ये ऑर्गेनाइजेशन क्या है, ये है sub group of, it is a sub group of ICANN, internet, ICANN क्या है, ये सब चीजें याद रखनी पड़ेंगी भाई, एग्जाम में फैक्चुअल क्वेश्चन आ सकते हैं कई बार। Internet corporation, internet corporation for assigned names and numbers, names and numbers. तो ये, ये सब चीजें मैं आपको पोर्ट एड्रेसेस में भी बताऊंगा कि पोर्ट एड्रेसेस कौन देता है, ये सब वही है, ठीक है, याद रखना है आपको आईएएनए और आईसीएएनएन। तो वही बात है, ऑप्शन में आईएएनए नजर आ रहा तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है, आईसीएएनएन नजर आ रहा तो फिर हमें इस पे टिक लगाना पड़ेगा, क्योंकि आईसीएएनएन का ही एक सब पार्ट है आईएएनए जो ये ब्लॉक एलोकेशन का काम करता है। आई थिंक समझ में आएगा सबको मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और ये अथॉरिटी की हमें बहुत ज्यादा जरूरत भी है, क्योंकि फिर ऐसे तो जो मांगेगा किसी को भी कुछ भी उठा के दे देंगे तो वो बहुत मैसी काम हो जाएगा, तो हम मैसी काम नहीं करना चाहते, हम प्रॉपर रिकॉर्ड के साथ एक ही काम करना चाहते हैं, तो इसलिए आईएनए ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी, ठीक है, जो कि ब्लॉक एलोकेशन करेगी। अच्छा जी, अब ब्लॉक एलोकेशन ऐसे भी नहीं करनी, कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं, क्योंकि मैंने कहा ना कि सबसे बड़ा इश्यू है, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो रेस्ट्रिक्शंस क्या है ब्लॉक एलोकेशन में? रेस्ट्रिक्शन देखो ब्लॉक एलोकेशन की क्या है। सबसे पहली रिस्ट्रिक्शन तो ये है कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन मांगेगी ना वो पावर ऑफ टू में मांगेगी, मतलब ऐसे नहीं मांग सकते कि जैसे किसी को हजार आईपी एड्रेसेस चाहिए तो हम हजार उठा के देते हैं, ऐसे नहीं करेंगे। किसी ने हजार मांगे तो हम उसको कितने देंगे भाई, एक हजार चौबीस देंगे, क्योंकि एक हजार चौबीस क्या होता है, पावर ऑफ टू में होता है, ठीक है। किसी ने पांच सौ एड्रेसेस मांगे तो मैं पांच सौ नहीं दूंगा, मैं पांच सौ बारह दूंगा, मैं क्या आई ए एन ए देगा, ठीक है। तो हमेशा क्या पहली रिस्ट्रिक्शन क्या है भाई, हमेशा पावर ऑफ टू में आईपी एड्रेसेस डिमांड होने चाहिए। अच्छा जी, दूसरी कंडीशन क्या है, कंटिगुअस होने चाहिए, ठीक है, लगातार, ऐसे नहीं कि कहीं कहीं से कोई ब्लॉक उठा के देना फिर कुछ और उठा के देना, ऐसे काम नहीं करना। मतलब ऐसे सपोज करो किसी ऑर्गेनाइजेशन ने मांगे हैं टोटल ये, आ, टू एक हजार चौबीस आईपी एड्रेसेस मांगे हैं, तो एक हजार चौबीस आईपी एड्रेसेस मांगे तो मैं ऐसे सोच, सोचूं जरा दस बीस तीस जीरो स्लैश पच्चीस, ठीक है, तो बत्तीस माइनस पच्चीस कितना हो जाएगा, इसमें मुझे बताना जरा कितने आईपी एड्रेसेस हैं, two power thirty two minus twenty five, it comes out to be कितना है ये, बत्तीस माइनस पच्चीस, टू पावर सेवन, तो total two power seven IP addresses यहां से ले लो, फिर कोई और पकड़ लो, चालीस तीस चालीस जीरो, और यहां से मैं ले लेता हूं उनत-, बटा उनतीस, तो, अ, अपॉन या C I D R twenty nine का मतलब क्या हो जाएगा, two power thirty two minus twenty nine, it comes out to be two power three. हाँ जी, तो टू पावर सेवन मैंने यहां से ले लिए हैं, two power seven will be what, one twenty eight, और एट मैंने यहां से ले लिए, यहां से कितने ले लिए मैंने वन ट्वेंटी एट, और यहां से मैंने कितने ले लिए एट। अच्छा, बाकी लेने के लिए मैं फिर कुछ कुछ और ब्लॉक्स उठाने की कोशिश करूँ, ये बकवास तरीका है भाई, ऐसे नहीं करना, ठीक है, मतलब लगातार देने हैं आपको, क्लियर हो रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? यही मतलब है कंटिन्यूअस ब्लॉक्स का। तो लगातार देने हैं तो इसका मतलब मेरे को ऐसे देने चाहिए थे। मैं सीधा यहाँ पे बोलता आपको, सीधा मैं यहाँ बोलता, सपोज मैं यहाँ ले लेता हूँ से टेन ट्वेंटी ट्वेल्व जीरो, और मैं यहाँ सीधा बोलता आपको अपॉन ट्वेंटी टू, ये पूरा का पूरा ब्लॉक उठा करके दो। तो अपॉन ट्वेंटी टू का मतलब समझ पा रहे हो, लास्ट में लगातार दस जीरो से मैं दस वन आराम से घुमा सकता हूँ, समझ पा रहे हो? तो यही चीज मैं यहाँ चाह रहा हूँ, यही चीज है कंटिन्यूअस का। अच्छा जी, थर्ड फर्स्ट एड्रेस, ये वही बात है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। First address of the block must be divisible by, must be divisible by total number of IP addresses in the block, total number of IP addresses in the block. ठीक है, रफली मैंने लिखा है तो प्लीज मैं इसको पढ़ देता हूं। First address of the block must be divisible by total number of IP addresses in the block. ठीक है, या starting address of the block, मतलब starting address of the block must be divisible by total number of IP addresses in the block. तो ये बिल्कुल वही चीजें हैं भाई, अगर आपको याद आ रहा हो सुपर नेटिंग वाली, याद आ रहा है, ये सब चीजें एकदम सुपर नेटिंग वाली ही हैं, तो वही चीज हम लोग यहाँ पे यूज करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये सब चीजें मैं आपको ऑलरेडी सुपर नेटिंग में बता चुका हूँ। डिविजिबिलिटी वाली बात नहीं रखोगे तो राउटिंग पॉसिबल नहीं होती। सुपर नेटिंग का लगभग मैंने एक घंटे का वीडियो बना रखा है, क्लास फुल में मैंने ये सब डिस्कस किया था, तो मैं वो सब चीजें बार बार बेसिस को स्क्रैच करूँ, उस सब में वीडियो मैं लंबा नहीं करना चाह रहा। प्लीज आप मेरा सुपर नेटिंग का वीडियो देखो, वहां पे मैंने सब एक्सप्लेन किया था। इन सब चीजों का रीजन मैंने आपको दिया था कि पावर ऑफ टू में क्यों होने चाहिए, कंटिन्यूस क्यों होने चाहिए और फर्स्ट एड्रेस डिविजिबल क्यों होना चाहिए। एक लाइन में रीजन बोलूं तो राउटिंग पॉसिबल करवानी है तो ये सब करना पड़ेगा। अगर आप ये तीनों चीजें कंडीशन फुलफिल नहीं करवाओगे तो आप समझ लेना राउटिंग पॉसिबल नहीं हो पाएगी। ठीक है, चलो ये सब चीजें मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, तो मैं बार बार बेसिस को स्क्रैच नहीं कर रहा हूं। क्वेश्चन एक आधा मैं आपको करा देता हूं जिससे आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है, मैसेज को हटा रहा हूं, तो ये सब रेस्ट्रिक्शंस आपको याद रखनी है भाई। ठीक है, ओके। तो जैसे सपोज करो मैं यही ले लेता हूँ, या चलो मैं अलग से लेता हूँ क्वेश्चन, अलग से लेता हूँ, थोड़ा सा मैं आपको क्लियर करता हूँ चीजें। सपोज करो किसी ऑर्गेनाइजेशन को, एन ऑर्गेनाइजेशन, अच्छा एक बात मैं और बता देता हूँ, शायद मेरे से वो बात स्किप हो गई है, कि जो आईएएनए है ये जो ब्लॉक एलोकेशन का काम कर रही है, ये ब्लॉक बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को देगी, बिगर ऑर्गेनाइजेशंस और यू कैन से आईएसपीज, इन सबको देने का काम है आईएएनए का। सिंगल यूजर अगर इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहता है तो उसको आईपी एड्रेस आईएएनए नहीं देगी, प्लीज ये बात ध्यान रखना। मतलब किसी ऑर्गेनाइजेशन को टू पावर एट आईपी एड्रेसेस चाहिए या किसी ऑर्गेनाइजेशन को से टू पावर फिफ्टीन आईपी एड्रेसेस चाहिए, बहुत ज्यादा अगर आईपी एड्रेसेस चाहिए तो आईएएनए एलोकेट करेगी ब्लॉक को। लेकिन अगर किसी को सिर्फ एक आईपी एड्रेस चाहिए तो फिर आईएएनए को हम परेशान नहीं करेंगे। सिंगल आईपी एड्रेस देने का काम आई थिंक आपको पता भी होगा, ये आईएसपी का काम होता है भाई। अगर आपको अपना computer इंटरनेट से कनेक्ट करवाना है तो हम आईएसपी से कनेक्शन करवाते हैं, तो आईएसपी आपको आईपी एड्रेस दे देता है। ठीक है, तो याद रखना है आपको, ये जो आईएएनए है ये बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को, आईएसपीस को, इनको देती है आईपी एड्रेसेस, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस को बड़े बड़े ब्लॉक उठा करके देती है। सिंगल सिंगल यूजर के लिए ये नहीं करेगी काम। ठीक है, सिंगल यूजर के लिए आईएसपी हमारे पास है।
चलो ठीक है। अच्छा जी, तो मैं अब कोशिश करता हूँ क्वेश्चन कराने की। तो ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी डिमांड है 1024 आईपी एड्रेसेस की, ऐसे सीधा बोलता हूं मैं, हजार आईपी एड्रेसेस की डिमांड है, ठीक है। तो मैं आपसे पूछता हूं स्टार्टिंग एड्रेस क्या हो सकता है, starting address of the block, starting address of the block. A option में मैं देता हूं 10 20 30 40, बी ऑप्शन 10 20 30 0, सी ऑप्शन 10 20 12 0, डी ऑप्शन 10 20 से 10 0। ठीक है, बताओ मुझे क्या आंसर होगा। हजार आईपी एड्रेस चाहिए तो पहली बात तो ये समझ लो 1024 दिए जाएंगे भाई, हजार तो दिए नहीं जाएंगे, पावर ऑफ टू में हमेशा दिए जाते हैं। 1024 चाहिए तो वही बात आएगा, first address must be divisible by total number of IP addresses. तो first address must be divisible by 1024। तो अगर 1024 का डिविजिबल आपको आईपी एड्रेस चाहिए तो आपको याद आ रहा होगा डिविजिबिलिटी बाय 2 की कंडीशन क्या होती है भाई, बाइनरी नंबर में लास्ट में जीरो होना चाहिए। डिविजिबिलिटी बाय 4 की कंडीशन क्या होती थी, लास्ट में 2 जीरो होना चाहिए। डिविजिबिलिटी बाय 8 की कंडीशन क्या होती थी, लास्ट में 3 जीरो होना चाहिए। तो आप समझ पा रहे हो अगर डिविजिबिलिटी बाय 1024 चाहिए तो लास्ट में हमें 10 जीरोस चाहिए होंगी। तो आखिरी में 10 जीरो देखो बस आईपी एड्रेस में, तो आप समझ जाओगे। अब यहाँ पे क्या है भाई, ये तो बिल्कुल ही बकवास हो गया ऑप्शन, क्योंकि लास्ट में 10 जीरो चाहिए, 10 जीरो का मतलब समझ पा रहे हो, लास्ट में 8 जीरो तो है ना, 8 जीरो है तो उसके लिए तो हमें डॉट जीरो करना पड़ेगा ना, तो लास्ट ऑक्टेट तो पक्की बात है डॉट जीरो होना ही चाहिए। अगर लास्ट ऑक्टेट डॉट जीरो नहीं तो उस पर तो वैसे ही कांटा लगा देना, इस पर हमने डायरेक्टली कांटा लगा दिया। ये सब चीजें याद आ रही है, ऐसे सुपर नेटिंग में करा चुका हूँ, बट फिर वही बात है रिपीटेशन आ रही है तो कोई बात नहीं, मैं एक बार आपको रिपीट जरूर कर रहा हूँ क्योंकि ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में। अच्छा जी, लास्ट ऑक्टेट जीरो है, बात बिल्कुल ठीक है, बट यहाँ पे क्या बैठा है 30, 30 का बाइनरी अगर आप देखेंगे तो क्या निकल के आता है भाई, 1 2 3 4, 15 के पीछे 1 0 30, और डॉट के बाद 8 जीरो है, तो टोटल 9 जीरोस हैं। तो ये क्या कर सकता है भाई, 9 0 से 9 1 हम लोग घुमा सकते हैं। तो अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन को 512 आईपी एड्रेसेस चाहिए होंगे तो ये आई स्टार्टिंग एड्रेस हो सकता है, 1024 के लिए ये नहीं हो सकता। अच्छा जी, 12, 12 का मतलब आप समझ पा रहे होंगे, 12 का मतलब हो जाएगा डबल वन डबल जीरो, तो 12 का मतलब है double one double zero dot, उसके बाद 8 जीरो आपके पास हैं, तो टोटल 10 जीरो से 10 वन मैं घुमा सकता हूं। इसका मतलब 1024 आईपी एड्रेसेस के लिए स्टार्टिंग एड्रेस हो सकता है। अच्छा जी, लास्ट क्या है भाई, 10 20 10 0, 10 का मतलब आप समझ पा रहे होंगे 1 0 1 0 होता है, डॉट उसके बाद 8 0 है, तो लगातार 9 0 से 9 1 हम घुमा सकते हैं, तो ये डिविजिबल होगा 512 से, तो वही बात आएगी 512 आईपी एड्रेसेस अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए then it can be starting address. ठीक है, तो वही बात है, अगर मैं यहाँ पे 1000 की बजाय 500 आईपी एड्रेस कह देता तो बी और डी दोनों ऑप्शन करेक्ट थे। 1024 के लिए बी ऑप्शन करेक्ट है, सॉरी 1024 के लिए सी ऑप्शन करेक्ट है। आई थिंक क्लियर हो गया होगा सबको मैं यहाँ पे क्या कहना चाह रहा हूँ। मेरे को आई थिंक इस टाइप के और क्वेश्चन आपको नहीं कराने चाहिए, बट कोई बात नहीं, अगर आपको चाहिए तो एक क्वेश्चन मैं आपको और करा देता हूँ। और शॉर्टकट आपको याद आ रहा होगा, मैंने आपको वैसे वहां दिया भी था सुपर नेटिंग में, हमने ये शॉर्टकट भी दिया था आपको। हाँ जी, क्या करना होता है भाई, अगर 1024 चाहिए तो याद रखना है हमें थर्ड ऑक्टेट डिविजिबल बाय फोर होना चाहिए, है ना? ये थर्ड ऑक्टेट है ना, देखो भाई ये डिविजिबल बाय फोर नहीं, ये डिविजिबल बाय फोर नहीं, ये सीधा डिविजिबल बाय फोर है, हम सीधा इस पे टिक लगा सकते थे। डिविजिबल बाय फोर थर्ड ऑक्टेट को क्यों कहता हूं? क्योंकि थर्ड ऑक्टेट में लास्ट में दो जीरो होंगी और जो लास्ट ऑक्टेट है वो सारा जीरो होना चाहिए, समझ आ रहा है? Last octet must be zero और जो थर्ड ऑक्टेट है that must be divisible by four. तो मैं कह पाऊंगा कि एक हजार चौबीस आईपी एड्रेस के लिए मैं ले सकता हूं। अगर पांच सौ बारह आईपी एड्रेसेस चाहिए तो मैं क्या कहूंगा भाई, थर्ड ऑक्टेट जो है, थर्ड ऑक्टेट क्या होना चाहिए, divisible by two, divisible by two मतलब एक किस्म से इवन नंबर होना चाहिए थर्ड ऑक्टेट में, और जो लास्ट वाला ऑक्टेट है या फोर्थ ऑक्टेट है वो क्या होना चाहिए था भाई, जीरो। ठीक है, अब आप आराम से इस चीज को एक्सटेंड कर सकते हैं, अब मेरे को ज्यादा इसको खींचना ही नहीं चाहिए। किसी को दो हजार अड़तालीस आईपी एड्रेसेस चाहिए, एक परसेंट भी टेंशन नहीं। दो हजार अड़तालीस का मतलब क्या होता है, दो पावर ग्यारह, तो लगातार ग्यारह जीरो से ग्यारह वन मुझे घुमाने हैं। ग्यारह जीरो का मतलब क्या होगा भाई, आखिरी वाला ऑक्टेट तो पूरा जीरो, और जो थर्ड ऑक्टेट होगा, थर्ड ऑक्टेट में क्या होगा भाई, आठ और तीन ग्यारह होता है ना, तो तीन जीरो होने चाहिए लगातार। तीन जीरो का मतलब समझ पा रहे हो, ये देखो ये तीन जीरो लगातार होने चाहिए, इसका मतलब वो किसका होना चाहिए भाई, डिविजिबल बाय एट होना चाहिए। ये सब शॉर्टकट्स मैंने आपको सुपर नेटिंग में दिखा रखे हैं। अब एक बात ये भी समझ लो, अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन को टू पावर सिक्सटीन आईपी एड्रेसेस चाहिए तो स्टार्टिंग एड्रेस की क्या खास बात होनी चाहिए भाई, टू पावर सिक्सटीन का मतलब क्या होगा, सोलह जीरो से सोलह वन मुझे घुमाने हैं, तो आखिरी में सोलह जीरो नजर आनी चाहिए। आखिरी में सोलह जीरो का मतलब समझ पा रहे हो, तो बहुत सिंपल हो जाएगा भाई, आठ जीरो का मतलब ये, और सेकंड लास्ट ऑक्टेट या थर्ड ऑक्टेट भी पूरा का पूरा जीरो होना चाहिए, तभी मैं कह पाऊंगा सोलह जीरो मेरे पास आ गए। तो अगर थर्ड और फोर्थ ऑक्टेट दोनों ही जीरो है तो ये two power sixteen IP addresses का स्टार्टिंग एड्रेस बड़े आराम से हो सकता है। तो अगर मैं आपको बोलता, ये देखो मैं कोई ऐसे दे देता कि दस बीस जीरो जीरो, तो ये कितने आईपी एड्रेस, अगर मैं बोलूं कि two power sixteen IP address चाहिए तो क्या स्टार्टिंग एड्रेस हो सकता है, टू पावर सिक्सटीन के लिए बड़े आराम से हो सकता है। और अगर मैं आपसे यहीं पे पूछता कि टू पावर सेवनटीन के लिए स्टार्टिंग आईपी एड्रेस हो सकता है क्या, तो उसके लिए फिर मेरे को क्या करना पड़ेगा, आप आई थिंक गेस कर पा रहे हो। देखो भाई सोलह जीरो तो यहाँ हो चुकी है, सेवनटीन के लिए क्या होगा, सत्रह जीरो चाहिए, सत्रह जीरो चाहिए तो मतलब सेकंड ऑक्टेट में लास्ट में जीरो चाहिए, और ट्वेंटी में लास्ट में जीरो जरूर आएगी, क्यों, क्योंकि twenty is an even number. तो आप गेस कर पा रहे हो दो पावर सत्रह के लिए भी चलेगा। और अगर मैं आपसे पूछता कि क्या यही आईपी एड्रेस, ये स्टार्टिंग एड्रेस हो, आ, हो सकता है दो पावर अठारह आईपी एड्रेसेस के लिए, हाँ जी दो पावर अठारह के लिए भी हो सकता है। क्यों, दो पावर अठारह आईपी एड्रेसेस का मतलब क्या होगा, लास्ट में अठारह जीरो चाहिए। अगर लास्ट में आपको एटीन जीरो चाहिए तो सोलह जीरो तो यहां से आ गई, और यहां से फिर मुझे क्या चाहिए होंगी, दो जीरो और चाहिए होंगी, दो जीरो और चाहिए होंगी तभी हम अठारह बना पाएंगे ना, सोलह और दो अठारह, दो जीरो चाहिए तो मतलब डिविजिबल बाय फोर, तो ये जो नंबर है डिविजिबल बाय फोर है, हाँ जी ट्वेंटी इज डिविजिबल बाय फोर, तो पक्की बात है टू पावर एटीन आईपी एड्रेसेस के लिए भी ये चल सकता था। अब अगर मैं आपसे पूछता टू पावर नाइनटीन के लिए, तो टू पावर नाइनटीन के लिए नहीं चलेगा, क्योंकि जो ये ऑक्टेट है second octet that must be divisible by eight, eight क्यों होना चाहिए समझ पा रहे हो, सोलह यहां से और तीन यहां से, तो तीन जीरो यहाँ पे चाहिए थे मुझे, तीन जीरो का मतलब डिविजिबल बाय एट होना चाहिए, twenty is not divisible by eight, हमारा काम नहीं हो सकता।
ठीक है। हाँ, अगर यहाँ पे बाय चांस 24 होता तो 8 थ्री 24 होता तो 8 का डिविजिबल है ना, तो 2 पावर 19 आईपी एड्रेसेस के लिए भी ये चल जाता। आई थिंक समझ में आ गया, मेरे को ज्यादा नहीं खींचना चाहिए। That is, uh, this is all about your, you can say basic topic on, uh, uh, classless addressing. Basic basic idea मैं आपको अब दे चुका हूं। नेक्स्ट वीडियो में मैं अब आपके साथ सबनेटिंग कराऊंगा और उससे नेक्स्ट वीडियो में सुपर नेटिंग कराऊंगा। तो मान के चलना दो वीडियोस में हमारी क्लास लेस एड्रेसिंग भी खत्म और आईपी एड्रेसिंग हमारी पूरी कंप्लीट हो जाएगी वहां पे। उसके बाद जो बचे हुए gate के क्वेश्चंस हैं वो भी मैं सारे आपको सॉल्व करा दूंगा, ठीक है। चलिए, ओके, थैंक यू।